Hello दोस्तो, इस वीडियो में मैं आप लोगों को Copy Weight Skin के बारे में बतांगा कि किस तरीकी से Copy weight Skin को यूज करते हैं。 तो यह देखिए मेरा एक Character है, जिसकी Base Body है, और यह देखिए मेरा Skin हो रखा है, प्रॉपर जो है skinning मैंने complete कर रखी है इसकी देखिए जहां से move करूँगा वो skin मेरा complete हो रखा है इस तरीके का मेरा body का mesh है अब देखिए यह मेरा cloth है जो इस character के उपर लगा हुआ है और यह normal अभी skin है यह इसकी skinning complete नहीं है अब मेरे को इसी base body के साथ skin को ले जाना है इसके जो cloth है base body के साथ ही जाना चाहिए जो यह method होता skinning का यह देखिए मैं कहीं से भी इसको अगर move कर रहा हूँ तो यह इस तरीके से distort हो रहा है मैं अगर इसको skinning करूँगा तो यह proper मेरा skin आएगा नहीं जैसे हमारा body जा रहा है उसी form में हमारा cloth है वो बहुत ही मुश्किल से जाएगा और बहुत time लेगा मेरे को skinning करने में तो दोस्तो यह हमारा जो powerful command है copy skin weight यहाँ पे इसको use किया जाता है किसी भी weight को transfer करने के लिए इस command को use करते हैं तो यह देखिए जो मेरा cloth है one by one select करूँगा जो मेरा base body है उसको select करूँगा और control के साथ मैं जो मेरा cloth है उसको select करूँगा और skin apply कर दूँगा यह देखिए मैं check करता हूँ तो यह proper जो मेरा skinning है इसी के साथ deform हो रहा है जो मेरा cloth है और base body है दोनों साथ में जा रहा है यह देखिए अब कोई भी जो मेरा penetration हो रहा था कहीं कहीं पर हमारा क्या होता है कि जो mesh जो हमारा होता है base body के साथ match नहीं करता तो वहां पर problem आती है तो उसको manually थोड़ा बहुत हम लोग tweak कर लेते हैं यह हमारा 80% 90% जो है accuracy आ जाती है तो बहुत ही chances कम रहते हैं कि हमारा skin खराब हो देखिए जैसे मेरे character की proper skinning आ गए जो मेरा cloth है वो proper deform हो रहा है character की base body के साथ देखिए दोस्तों यह मैंने इस character को position दिया तो यह proper कहीं से भी है मेरा character जो है ready हो गया skin बस कहीं कहीं पर अगर हमें लगता है कि देखिए यहां पर थोड़ा सा पीछे के तरफ में glitches आ रहे हैं तो उसको हम लोग manually ठीक कर लेंगे बट यह हमारा 90% हमारा जो skin है जो base body रहती है उसके साथ ही attach हो जाती है बहुत कम हम लोगों को effort करना पड़ता तो दोस्तों command को इस तरीके से भी use किया जाता है मैंने दो method बता दिया आप लोगों को किस तरीके से copy skin weight को use करते हैं weight transfer करने के लिए so thank you दोस्तों मिलते हैं next video में thank you